नमस्कार आप देख रहे हैं डिजियाना नियूज मैदी पकड़ा जगापका स्वागत करता हूँ आए नज़र डालते हैं आज दिन बर की प्रमुख खबरों की तरफ मालपुर की गुफाव में अग्यात लाश मिलने से लोग सक्ते में आ गए आपको पता दें कि डायल हंडिट को एक फोन आया था जिसने बताया कि मालपुर की गुफाव में एक कुए में कोई व्यक्ति की लाश पड़ी है जिसके बाद पुलिस पहुंचकर उक्त युवक की लाज बाहर निकाली वहीं कुये के पास एक साइकल भी बरामद हुई है युवक की पैचाना भी तक नहीं हो सकी है वहीं इसको देखकर हत्या की अक्षन का भी लगाई जा रही है हाला कि पुलिस हर पहल उपर ध्यान देकर काम कर रही है कि ये अत्महत्या है या फिर दुरगटना स्थानिय मॉडर्ण चिलर्ज स्कुल में संपन हुआ अनुकुट साथ नवंबर को यहाँ पर अनुकुट का आयोजन रखा गया आपको बता दें कि आयोजकों ने बताया कि अनुकुट का कारेकरम मुक्यता देवुटनी 11 से पहले किया जाता है पर चुकि शहर में इस बार कई अनुकुट हुए थे तो आयोजक समीती ने इस बार अनुकुट करने का फैसला बाद में लिया जिसके बाद कल इसको संपन किया गया आयोजकों के अनुसार यहाँ पर तक्रिमन 20 से 25 जार लोगों ने प्रसादी गहरन की जाते हैंMe हैुस मैं अम लोगों को करने का मुटा था पर मोगों वन ने इसलिए कि उस समय पकाश जैकर वीचाषर ठोल में ब English के लोग चाहते हैं, जादा से ज़्यादा लोगों को अंडिका दान देना चाहते हैं, वो समय हमारी कूरती नहीं हुपा लीथी, इस वार अंडिकूर्टों का ज़्यादा माहूल था, इसलिए हमने इसको 11 के बाद रखने का सोच आ, हमारे अंडिकूर्ट में आज हम लोगों का सब्सक्राइब करने का एक बाउंडरी में पंदर करने का एक बहुत अच्छा सुपसर मौका देती है मैंड़ा इम घरा चक पर कुछ लोगों युवक के साथ मार पिटाई कर दी युवक गंबीर हालत में जिला चिकसाले लाए गया आपको बता दें कि ब्रिजेस अपने खेत पर पानी दे रहा था वहीं पर इमरत और डाल चंद ने आकर ब्रिजेस पर हमला कर दिया जिससे ब्रिजेस के सर में चोट आई है जिसके अब तो लड़ाई तोरी है या अब ते पर तो तुझे देखंगा कई मैं खेत पैसे रहा रहा सुब में घर पर आप खाना खा कर दो कि शाम के ता आठ बजे साड़े आठ बजे मो में सीधी पाची सहीदत कर देंगी तुमरत में खुलारी मारी और बारे डाल चंद में सब अब तो ट्रैफिक पुलिस ट्रैफिक को समालने और सुचारू से चलाने के नाम पर केवल कुछ जगों पर ही अधिकमार हटा रही है वहीं शहर के मुख्य मार्ग जिसे A.B. रोड कहा जाता है पर किसी भी ट्रैफिक कर्मी को अतिक्रमन दिखाई नहीं देता हम बात कर रहे हैं गुना में संचालित कोचिंग सेंडरों की जो कि शहर के मुख्य मार्गों पर इस्थित हैं साथे यहाँ पर कई व्यफसाइक बैंक भी हैं यहाँ पर किसी भी अधिकारी या कर्मचारी को अतिक्रमन दिखाई नहीं देता यहाँ पर गाड़ियों की इतनी विड़ होती है जिससे आने जाने वाले वर निकलने वालों को रास्ता ही नहीं मिलता समझ से परह है कि ट्रैफिक पुलिस कर्मी लोगों को इतनी रियात क्यों दे रहे हैं क्यों इन पर कारवाई नहीं होती कारवाई के नाम पर कुछ दो पईयवानों को उठा कर ले जाया जाता है यदि वाकई में ट्रैफिक पुलिस यहां से अथिक्रमन अटाना चाहती है तोने कारवाई इन कोचिंग सेंटर उपर एवं बैंकों पर करनी चाहिए 8 नवंबर यानि नोटबंदी को आज पूरे एक साल हो गया है नोटबंदी को अपनी मेहनत की सफलता बताते हुए भारती जन्ता पार्टी ने आज जिलमों घ्याले पर एक ऑजनकिया पत्रकार वारता में भारती जन्ता पार्टी उपलवदियों का बखान किया इस वारता में गुना विदाइक पन्नलाल शाक्य, मीडिया प्रवारी रमाकान चौबे, अशोक शर्मा, गजेंद्र शकरवार, अमिस्तोगान, संतोस धाकड़ा अधी कारिकरता मौझूद रहे. आफिर बता जम्तोगी मालों ता कि आथ पूछ लोगे कि नियान के वर बता कि अवश्यक है, एक कटना बता लेता हूँ. जापान में संत्रिक हट्टे पेदा होते थी, मां पीठे संत्रिक बुलाया, विदोसों से, तो आप आश्चे निया करोगे, कि मां के बालकोने में संत्रिक खाये नहीं, उन्हें कि आपने को यहां की अमी की बाली के मालब नहीं है. और विदेशों को जानी बाली के मालब है, को कौन सा समान कव करता है, तो हम सब ने यह व्येज बक्ति और राष्ट बक्ति के प्रती प्रस्ट्रों से चिंड़ लगता है. हम उन्हें तो उस बस्तों को त्याग दें, जैसे यह मोबाल है, हम सब के पास होगा सा. मैं बहुत बाली पास बता हो जाता, इन इन सब की टेग ने चाना दिये, किसके वर ये क्रिमोट बरता वाला है उसको, और तो करेगा ऐसा, करो लोग मताएंगे मोबाल करने वाले. वीमुद्री करन के लिए एक पकवारा वश शदश्तिकम्र गिया एक पकवारा वश मतलब मेरे गया तो पंगना साथ, तो हर पंगना साथ के वीमुद्री करन किया जाना चाहिए ह। वो विमुद्री करन पिछले कई साहों से नहीं हुए। 1978 में कॉमरे सब्कार ने 10,000 का रोट बन किया। वो बहुत सारे धनारे लोगों के पास ही 10,000 का रोट बन करता। उस समय बड़ी कीमत थी इस रोट की पर उसके पस्चा जो 500,000 के रोट हैं जिस पताब भी मुद्री करन नहीं किया गया। जबने निती यह कहती है कि विमुद्री करन एक उस रोट से लेके जितनибо करश्य मार्चेट में है विमुद्री करन किया जाएग़्ा। जो कि नहीं के दिला इससे कही पुशंतर रखे रेपके। मैं आपके सामने कुछ एक पॉइंट रखूँगा जिसमें की वीमुद्री करण से क्या लाख इस देश को हुगा वो सबसे मैंटून है कि अधको एक बात कर आए हो काप में आपने देश में क्यों पुआ के सड्ययन पर चला है उन सड्ययन के पर नहीं आदधा करते हैं वह कुछ गिने चिने चिन्दार हो रहे जिनका किवल यही काम है उन्हें केवल अच्छा दिधा ही दिए डिए लगी है तहीं किग देवारी इनको उनका काम है यही है ऐसा काम आशनी हर सप्ता परिवर्तन के सुझाग बात है प्रहुना पिसला गटन को पता है जिस समय आपके ने चल रोग तो सहिदा सांस को बिटाए तो उसको बहुत भारिशानी हो इस अगर तो सावदानी से नहीं अपके कदम उजादा तो वोई यहां से ही नहीं बनता तो जिरा अलशना कोई रोपत नहीं है जत्मारत सिर्फ कोई रोपत भी दिए है एक तरफ तो भारती जनता पार्टी नोट बंदी के फैसलों को एक महत्पूर्ण उपलब्दी बता रही है वहीं दूसरी और कॉंग्रेस ने आज के दिल को काला के रूप में मनाया सभी कॉंग्रेसी जन नगरपालिका परिशत के सामने कटता हुए नारेवाजी करते हुए कलेक्टरेट तक पहुंचे नगरपालिका के सामने धर्ना प्रदाशन भी किया इस मौके पर शहर कॉंग्रेस से सभी कॉंग्रेस जन मौजूद रहे वहीं उन् अपने अपने हाथों पर काली पट्टी बांद कर इस धर्ना प्रदाशनेवम रेली में साथ दिया परदान मंत्री ने किया था उसके विरोध में हम लोग आज सब जनता के साथ मिलके विरोध दिवस मिना रहे हैं जैसा कि आप सब को पता है कि आज से बारा महीन पूर जब ये इटलर्स आई रात को बारा बज़े से लगी थी तब हचंता में एक अफरत अफरी का माउल था हर तरफ तराही तराही मजी होई थी समझ में नहीं आ रहा था कि आपको कि नहीं हें दो स्थी समय दो अज पहले दिवर्ट कॉंग्रस पाइडी कि टेगी हमेशा काला जोष के दिवर्ट में मनाएगी और इस दिन को हमेशा याद रखा जाएगा कि एक काला दिन है योगी कि बाजफा आज इस दिन को जैस्ट मना रही है कि देड़तों के दोसों लोग आज की दिन फिटलिट पर मारे गएते हैं मैं आमदित करना हूँ हमारे बार के द्रेक्ष परिल्ट में चात्रण नगर से तीन किलोमेटर दूर घने जंगलों में ठाकुर अशुक राजपूत और उनके परिवार के द्वारा स्वर्गिये भगवान सिंग राजपूत की स्क्मिति में तीन नवंबर से नौ नवंबर तक स्रीमत भागवत कता का आईजन किया गया है इस भागवत कता में मुख्य वेदी पर मुख्य जजमान के रूप में अशुक राजपूत अपनी पतनी एसी लवाई के साथ बैटे हैं श्रीमत भागवत कता के छटवे दिन कता वाचक स्री आननजी शर्मा गरेठी जिला अशुक नगरवालों के द्वारा आज कता में गोवदनर परवत के बारे में विस्तार से बताया गया कि किस प्रकार विंदावन बासियों ने भगवान इंद्र की जगा गोवरधन परवत की पूजा प्रारम की तो भगवान इंद्र ने गुस्ते में आकर बहुत बारी वर्षा की जिससे सभी ग्रामवासी परेशान होने लगे एवं पूरे ब्रंदावन में हावाकार मच गया इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने अपनी छोटी उंगली पर साथ दिन और साथ रात तक गोवरदन परवत को उठाया एवं समत ग्रामवासियों को उसके नीचे शरण दी इसके बाद भागवाज कता में भगवान श्री कृष्ण और रुक्मणी जी का विवावी दुमदाम से मनाये गया इस कता में सुन्या सभी सर्दालू ने नेत्र भी किया और कता वाचक आनंदी जी के साथ आई हुए क्यालाकारों ने सुन्दर भाजनों की प्रसुती भी दी कता को सुनने के लिए दिन परते दिन सेक्रों की संक्या में सर्दालू आ रहे हैं जो तो है भगवान भाने बोले मैंने पूत ना को मारा मैंने बकासुर को एλέ...शार हातों से कैसा बोजन करने में वियस्ते हैं कलीयावुनीं प्रेप से खलाओ करूए सितु कहरी है नदीतानाओ पुरानी नदीतानाओ कुरानी है कहरी है बत्यचो कैसाफ आंको bater shoe चाचोड़ा गोया रोड़ पर दो बर्चों से बनाया जा रहा है अमबेट का भवन जिसकी लागत 42 लाग रुपे है यह अमबेट का भवन दो बर्चों से बनाया जा रहा है लेकिन अभी तक इसका काम पूरा नहीं हुआ जिससे आम जन्ता को इसका लाब नहीं मिल पा रहा और जितना भी काम पूरा हुआ है वह पूरा निर्माण घटिया हुआ है साब दिखाई देता है कि बर्चात के समय बिल्डिंग में पानी भी टपकता है क्योंकि पूरा काम घटिया निर्माण से किया गया है विभागे इंजिनर महिंद बोस से जब इस बारे में बातचीत की गई तो उन्होंने बताए कि बजट नहीं था इसलिए काम नहीं की गया चाचोड़ा से हमारे सहयोगी शिमन नामदेप की रिपोर्ट आरों तैसील में ग्राम पनवाडी हाट में साच की उच्चेतर मादमिक विद्याले पनवाडी हाट में प्रिशुक्षि आईएस आईपियस अधिकारी उद्वारा सवच्च बारात अभियान पर रेली निकाली गई सच्चेतर पेंटिंग प्रतियुक्ता का आयोजन किया गया स्कूल के चाते चात्राओं को सम्मानित भी किया गया इसका आयक्रम का आयोजन बेटी पड़ा और बेटी बचावा अभियान के तहत किया गया तथ पच्छा स्वास्तकिती जागुक्ता रेली निकाल का लोगों को प्रेरिद किया गया। तथ पच्छात पृतिग्यासाभी छातर चातराओं यम ग्राम बाशियों को दिलाई गई। अधिकारी प्रिश्युक्षिवाज प्रिश्युक्षण आईएस, आईपियस, नितिश्च पांडे, कृष्ण कुमाज, सचिन सिंगल, अशुक पांडे, हनुमंता राजु, उगने दोर जी, द्वारा ग्राम प्रनवाडी हाट में साफ सफाई और सचता अभ्यान के थे, सच आपो लौँ को ब्रोज़गार किया है, आप समने, राजे जी, अभे मारा बढ़ा, जब रोगे, मोजी तिने रोड़ बंजी में, राजो लौज को फिरोगे, देखतों मुझे काफी प्रसम के थे, ताकि राजों के सचता से आगे बढ़ कर, राजों के सचता से आए, अप हारों से हमारे सही होगी, चंद्रे स्रगवन सी की डिपोर्ट पत्रकारों के सवालों से बोखला उटे विदायक पर नलाज शाक्ये, नोटबंदी पर एक साल पूरा होने पर भाजपा सरकार द्वारा सारे देश भर में करांती कारी करम रहा, इससे जहां वरष्ट चार पर काफी हद तक लगाम लगी है, वहीं आतंग बाद और नक्सल बाद की कमर भी तूट गई है, यह बाद भाजपा निताओं ने आज एक होटल में पत्रकार वारता के दोरान कहीं, इस दोरान भाजपा ज़रों ने नोटबंदी के फायदे भी गिनाए, भाजपा ज़रों ने कहा कि यह निर्णे निर्णा प्रधान मंत्री की निर्णे श और व्यपारियों को भी फायदे मिल रहे हैं, इस मौके पर जब पत्रकारों ने विधायक पनराल शाके से जैविक खेती और पारमपरी खेती पर सवाल किया, तो विधायक कहीं न कहीं बौकला गए, और पत्रकारों से उंचे तेवर में बात करते न जराए, वहीं एक और पत्रकारों ने विधायक के उपर सवाल किया, तो विधायक पनराल फिर जल्ला उठे और उन्हें कहा कि मुझे किसी और से मतलब नी, मुझे तो सिर्फ अपने आप से मतलब है, मैं विधायक में लिप्त नहीं हूँ आज ब्लॉक कॉंगर्स कमिटी रादोगार द्वारा नोट बंदी के विरोध में काला दिवस के रूप में मनाये गया। ग्यातों कि इसी दिन मौझूदा सरकार द्वारा नोट बंदी लागू की गई थी। इस कदम के कारण 150 से ज़्यादा लोगों की मृत्तु ही तता करोणों लोग विरोजगार हुए। इसलिए इस दिन को भाच्वा सरकार की जन विरोधी नेती की विरोध में काला दिवस के रूप में मनाये गया। पुक्त विरोध प्रिजैसन काहिकरम में पूर्व सांसाद लक्षमाट सिंग एवं विदायक जिवरदन सिंग विशे इस रूप से उपस्तित रहे। सभी कारकरताओं ने काली पट्टी बांद कर नारवाजी करते हुए रेली निकाली जिसमें पूर्व सांसाद लक्षमाट सिंग एवं विदायक जिवरदन सिंग ने सरकार विरोधी नीतियों के बारे में लोगों को बताया। पटेल साहब श्री बैजनास सिंग यादर जी जो भाषपा में ठेब कॉर्स पार्टी में आगए हैं। हमारे बहुत आज़त होने ताम में माहा बनाकर उनका कॉर्णिस पार्टी में शावत किया है बहुत बहुत अराइब जय हो। रादोगर से हमारे संगी कमलिस सेनी की रिपोर्ट। एक तरफ सरकार बेटी बचाओ और बेटी पड़ावादी योजनाय चला रही है। नरेंद बिलडवान, ब्लोग कारवायक अध्यक्ष डाक्टर धर्मिसिंग सौलंकी, जिलप्रवारी कुल्दीप कश्यप आदी लोग उपस्तित रहे। एक तरफ तो ऐसे ऐसे नियम बनाये गए हैं सरकार की तरफ से, कि दनितों को आगे बढ़ाया जा रहा है। जनितों को आगे बढ़ाया जाता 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 है। य drafting लेखे कि उल दोड़ाया जातार जाता है। झाल झाल